हेलो बच्चों, Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में मैं दीपा वर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज मिशन 2023 में आ चुके हैं, जिसमें हम कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, है ना। क्योंकि ये मा-, एग्जाम आपके मार्च में होने वाले, इसलिए हमने नाम क्या इसको दिया है, मिशन मार्च, है ना। मार्च मिशन की तैयारी करनी है और हमें हर दिन अपने अपने अलग अलग विषयों के लिए लड़ाई करनी है, है ना। तो ये पूरा मिशन मार्च की तैयारी है भाई। हमने पिछले वीडियो में अच्छे से समझ लिया था कि हमें BLUE PRINT क्या होता है, BLUE PRINT के अकॉर्डिंग कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, इतना तो पता चल गया। अब समझना है कि उस एग्जाम्स की Preparation कैसी करनी है, है ना। तो जैसे मैं आपको कक्षा 10वीं के सामाजिक विज्ञान को डील करने वाली हूँ, जिसमें आपकी पूरे लेक्चर्स में मैं आपको पूरे सामाजिक विज्ञान की तैयारी कैसी करनी है, पूरे अध्याय कैसे होंगे, ये सब चीजें बताऊंगी। और मेरे जो सिपाही हैं वो भी आपको इसी तरीके से हर विषय की चीजों को बताते हुए चलेंगे, ठीक है। अब बच्चों मिशन मार्च की तैयारी कर ली, हम उसके मिशन में निकल चुके हैं, हमें लड़ाई करनी है, हमें 75 अंक उसको जीतना है, है ना। बट उसकी रणनीति क्या होगी, ठीक है, इसको सोचा। हमारी क्या है, 9 इकाइयों के लिए हमें 21 अध्याय और 75 अंकों के लिए लड़ना है। क्या, 9 इकाई 75, 9 इकाई 21 अध्याय 75 अंक, इसके लिए हमें लड़ाई करनी है, ठीक है। पता तो चल गया कि कहाँ जाना है, किस दिन लड़ना है, किससे लड़ना है, बट उसकी रणनीति क्या होगी। आप कहीं भी जाते हैं तो उसके लिए आप प्लानिंग करते हैं ना कि मैं इस दिन यहाँ से निकलूंगा, इस दिन यहाँ जाऊंगा, इस दिन ऐसे घूमने जाते हैं, तो पूरी प्लानिंग करते हैं ना। तो इस एग्जाम की प्लानिंग क्या है आपकी, आपने इसका सोचा, BLUE PRINT समझ लिया, अध्याय क्या है पढ़ना है, पढ़, समझ गए, लेकिन उसको पढ़ना कैसे है, कौन से ex-, paper को कैसे देना है, कौन से अध्याय को कितना वेटेज है, ये चीज समझे नहीं। कहाँ चले गए भाई, ओ my God, अब तो सोच ही नहीं पाए। तो क्या आपकी रणनीति तैयार है, यस और नो बताओ। बिना रणनीति के आप एग्जाम अपने उतर जाओगे क्या युद्ध के लिए? चलो किस, इसको मारूंगा, इसको मारूंगा, जितने दिखे सबको मारूंगा, पीछे से आपको कोई आके मार देगा। 75 अंकों में पता चला आपने एक एक मार्क्स के लिए तैयारी की, पता चला 6 मार्क्स का क्वेश्चन, ले अब इसको सॉल्व कर। या आपने छ-, दो दो तीन तीन मार्क्स का क्वेश्चन किए, इधर से बोल रहा है 1 मार्क्स से 15 क्वेश्चन, ले अब मेरे को आंसर दे। कैसे करोगे भैया, सोचना तो पड़ेगा, है ना। तो उसके लिए क्या हमें रणनीतिक तैयारी करनी होगी, पूरी प्लानिंग करनी होगी कि कौन से अध्याय को कैसा लेना है, है ना। तो हमने क्या है, हमारे पूरे हम स्ट्रक्चर वे में जाएंगे। कैसे स्ट्रक्चर वे में, कि तैयारी कैसी होगी, हमारे कितने मार्क्स से क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, किसको किस तरीके से पढ़ना है, पहले कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, कौन से चैप्टर का कितना वेटेज है, ये सब चीजें हमें एनालिसिस करनी है। तो जो जो चीजें मैं बताते जाऊंगी उसको लिखते जाना है आपको, है ना। अध्याय कैसे कैसे हम बाइफर्केशन करेंगे, कैसे अध्याय को तोड़ेंगे, ये सब चीजें आपको देखना है, लिखना है, तब आप आगे जाके अपनी तैयारी अच्छे से शुरू कर पाओगे, है ना। बिना तैयारी के क्या है, आप एग्जाम में ऐसे नहीं जा पाओगे बेटा, है ना। तो अच्छे से समझो, ठीक है।
तो ये समझो आपके भूगोल में कितने अध्याय हैं? छह अध्याय, अर्थशास्त्र में पांच अध्याय, इतिहास में पांच अध्याय और राजनीतिक विज्ञान में पांच अध्याय, टोटल इक्कीस अध्याय। कितने मार्क्स? पचहत्तर मार्क्स, है ना। तो पचहत्तर मार्क्स की तैयारी करनी है, है ना। और ये इक्कीस अध्याय हैं जिसको हमें लड़ना है, है ना। तो हमारे विद्रोही सेना कौन सी है? ये इक्कीस अध्यायों की। इसके चार ग्रुप कौन से हैं? एक ग्रुप में भूगोल, एक ग्रुप में अर्थशास्त्र, इतिहास और राजनीतिक शास्त्र। और ये इतने चालाक हैं, ऐसा नहीं कि भूगोल वाला एक साथ आएगा, ये अपने अपने गुट बना लिए कि भूगोल का एक, राजनीतिक शास्त्र का एक या अर्थशास्त्र का एक, इन्होंने खुद में गुट बना लिए। तो हमें गुट को तोड़ने के लिए क्या करनी पड़ेगी? हमें खुद को उसकी रणनीति बनानी पड़ेगी कि अगर ये गुट वाला है इसको कैसे तोड़ेंगे, ये गुट वाला है अच्छा इसकी ताकत इतनी है तो इसको इतना जोर लगाना पड़ेगा, इसकी ताकत इतनी है इसको जोर लगाना पड़ेगा। मतलब ये अध्याय से दो मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे, चार मार्क्स से, तो मेरे को इसको इस तरह से पढ़ना है, इस मार्क्स से, इस अध्याय से केवल छह मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे तो उसको इस तरीके से। तो हमें अपनी तैयारी करनी है। इन्होंने अपना गुट बना लिया है भाई, नौ गुट बने हैं, ठीक है, एक कोई राजा का गुट भी है, कोई मंत्री का गुट है, कोई सिपाही का, है ना। तो हम भी उनको इसी बांटेंगे और उनको उसी तरीके से हराएंगे, ठीक है। देखो नौ इकाइयां हैं, इक्कीस अध्याय, पचहत्तर अंक, तो हमें इन नौ गुटों को इक्कीस छोटे छोटे पार्ट की तैयारी करते हुए क्या करना है, इस पचहत्तर अंकों को जीतना है, ठीक है। तो हमारी जीत की तैयारी पक्की है, है ना, पचहत्तर मार्क्स पक्के हो रहे हैं, है ना, बट उसकी तैयारी करती जानी है। तो भाई क्या क्या है, कितने कितने मार्क्स के, एक दो तीन चार पाँच छः, इतने मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे और ये सब इन्हीं गुटों से आएंगे, है ना। इन्होंने अपना गुट बना लिया है, ऐसे नहीं भूगोल एक गुट, अर्थशास्त्र एक गुट, राजनीतिक शास्त्र और इतिहास अलग अलग गुट नहीं, इन्होंने अपनी भी संधि कर ली है। तो हमें भी इस संधि को तोड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा। चलो अब दिमाग लगाते हैं कि हम कैसे कैसे किसको किसको तोड़ेंगे, है ना। तो पहले आएंगे सिपाही अध्याय। सिपाही अध्याय कौन से है भाई? पहला इकाई एक, जिसके अंदर संसाधन विकास, विकास की समझ और भूमि संसाधन, इन लोगों का एक गुट बना है। इकाई चार से कृषि, दो विश्व युद्धों के बीच रूसी क्रांति, मुद्रा एवं साख। इकाई नौ लोकतंत्र और सामाजिक आंदोलन, अधिवास वैश्वीकरण। इकाई पांच खनिज औद्योगिकरण, दो विश्व युद्ध जर्मनी में नाजीवाद, फांसीवाद, सरकारी बजट और कर निर्धारण। तो ये चार गुट है जो सिपाही के हैं। अब सिपाही क्यों है भाई? क्योंकि इससे एक मार्क्स के, दो मार्क्स के, चार मार्क्स के इस तरीके से प्रश्न आ रहे हैं, ठीक है। इसलिए हमने इनको क्या रखा है, सिपाही ग्रुप में रखा है कि इनको बहुत छोटे छोटे भागों में हमको तोड़ना पड़ेगा। तो सिपाही क्या होते हैं, बहुत छोटे छोटे भागों में अलग अलग जगह फैले रहते हैं, इधर से भी आएंगे, इधर से भी आएंगे, इधर से भी आएंगे, तो इनके लिए हमें वैसी रणनीति अपनानी होगी। अब आते हैं मंत्री अध्याय। मंत्री अध्याय में इकाई छह और इकाई सात है, जिसमें से मानव संसाधन, स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र और राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली, दूसरा है खाद्य सुरक्षा, उपनिवेशवादों का खात्मा। इसमें क्या है, एक छोटे मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और एक बड़े मार्क्स का क्वेश्चन, या दो या तीन मार्क्स के, मतलब ये मल्टी टैलेंटेड है। मंत्री क्या होते हैं, मल्टी टैलेंटेड होते हैं, अलग अलग विभाग लिए रहते हैं, तो ये वैसे कुछ अलग अलग विभाग लिए, तो इनको हम उस तरीके से तोड़ेंगे।
अब आता है राजा अध्याय, ठीक है। राजा मतलब क्या, बहुत ज्यादा पावर लेके रखा है। पावर इट मीन्स क्या, एक बार खेलेगा और पूरा खत्म। वैसे ही उसको हराएंगे क्यों, कैसे, एक क्वेश्चन तैयार करेंगे पूरा मार्क्स हमारा, है ना। तो ये राजा अध्याय, राजा अध्याय में क्या क्या है भाई, इकाई दो में प्रथम विश्व युद्ध, ये चार अंकों का आएगा। इकाई तीन में भारत का संविधान निर्माण और संविधान शासन, इसमें छह अंकों का एक ही राजा चैप्टर। इकाई आठ, बीसवीं सदी में संचार माध्यम, लोकतंत्र में जनहित, एक और छह, तो छह सात छह चार छह क्या होगा, दस दस सत्रह, यहाँ से टोटल कितने होते हैं सत्रह। तो ये राजा हैं भाई, इनको हराना होगा और इनको हराने के लिए बहुत ज़्यादा तैयारी चाहिए, और वो तैयारी भी क्या बहुत आसान है। क्यों? क्योंकि हमको पता है कि इनको एक ही बार में हरा सकते हैं। मतलब प्रथम विश्व युद्ध की तैयारी चार अंकों की, उसका प्रभाव, उसका कारण, उसमें कौन कौन से देश शामिल थे, उसकी घटनाएं, फैक्ट पे जाना ही नहीं है, उन सब चीज़ों को पढ़ा, चैप्टर तैयार, चार मार्क्स पक्के। यहाँ से भारत के संविधान निर्माण प्रक्रिया, उसकी क्या विशेषता, कौन कौन शामिल थे, संविधान व्यवस्था, हमारे शासन व्यवस्था कैसी है, ये राष्ट्रपति का शासन, ये वो थोड़ा थोड़ा चीजें पढ़ोगे, तैयार चैप्टर। और छह में छह है ना, स्ट्रक्चर बना दो, की पॉइंट्स लिख दो, कितने शब्दों में लिखना है छह अंकों के प्रश्न को, 150 शब्दों में, है ना। तो हम उसका स्ट्रक्चर बना दें, बार डायग्राम से बता दें और अच्छे से 150 शब्दों में लिख ले, है ना, 15 से 20 लाइन में। तो हमारे क्या है भाई, छह मार्क्स पक्के। इस छह मार्क्स के लिए करना है तो ये पूरा राजा अध्याय को हम ऐसे पढ़ेंगे, है ना। अब ऐसा नहीं है कि हम पहले क्या करेंगे, सिर्फ पहले सिपाही को हराएंगे, फिर मंत्री को हराएंगे, फिर राजा को, नहीं, हम क्या करेंगे, थोड़ा एक बार सिपाही को हरा दिए, सिपाही अध्याय पढ़ लिए, फिर राजा अध्याय, फिर बीच मंत्री, फिर सिपाही, फिर मंत्री। ऐसे में क्या है, वो हमारी रणनीति नहीं समझ पाएंगे, लेकिन हम रणनीतिक तैयार हैं, है ना। लेकिन एग्जाम में किस तरीके से लिखना है वो अलग है भाई। अभी पढ़ना कैसे है वो कि हर किसी की शक्ति को समझना है, तो एकदम से सिपाहियों की शक्ति पहले समझे, फिर मंत्री की, फिर राजा। नहीं, हम एक बीच उल्टा पुल्टा करके क्या करेंगे, सिपाहियों की इन पूरे जो विद्रोही सेना है उसकी पूरी शक्ति को समझेंगे। तो मतलब पचहत्तर अंक कैसे आने हैं, कैसे कैसे आएंगे और उसको कैसे पढ़ना है ये समझेंगे, है ना। तो एक बार क्या करेंगे, हम सिपाही अध्याय से इकाई चार को चालू किए, इकाई एक को चालू किए, फिर राजा अध्याय में आ जाएंगे, फिर मंत्री अध्याय, फिर सिपाही अध्याय। ऐसा करेंगे तो वैरायटी आपको समझते आ, जा, आ जाएगी और ये नौ अध्याय आपको देखते देखते चार मतलब दस से पंद्रह दिनों में पूरे तैयार हो जाएंगे। मतलब पचहत्तर अंकों की तैयारी एकदम पक्की है ना। तो हमें वैसे पढ़ना है। अगर आप मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन को देखें, अगर सामाजिक विज्ञान का कितने घंटों का पेपर होगा, तीन घंटों का, मतलब हमें युद्ध कितने लड़ने, कितने देर का लड़ना है भाई, तीन घंटों का। कितने मार्क्स के लिए? पचहत्तर। ठीक है, अगर आप पूरे प्रश्नों को देखें कि उसका विभाजन कैसा है, ये प्रश्न पत्र में कितने अंकों से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, क्योंकि हमें तैयारी तो उस दिन की करनी है, है ना, तो सभी प्रश्न अनिवार्य होंगे, है ना। एक क्रमांक में अ ब स होगा, मतलब पांच मार्क्स, पांच मार्क्स, पांच मार्क्स, तीनों पंद्रह मार्क्स के। इसमें कौन कौन से वस्तुनिष्ठ प्रश्न, खाली स्थान और सही जोड़ी मिलाओ, ये आएंगे, तो पांच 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 पंद्रह मार्क्स के, ठीक है, एक क्वेश्चन से। फिर दो से चार मतलब पांच क्वेश्चन होंगे दो दो मार्क्स के, इसमें तीस शब्दों में आपको लिखना होगा। सात से चार मतलब चार प्रश्न तीन तीन अंकों के, इसको पचास शब्दों में लिखना होगा। फिर एक से चौदह मतलब चार प्रश्न चार चार अंकों के, इसको पचहत्तर अंकों में लिखना होगा। पंद्रह सोलह मतलब दो प्रश्न सौ शब्दों में पांच पांच मार्क्स के लिए। सत्रह और अट्ठारह दो प्रश्न छह छह अंकों का एक सौ पचास शब्दों में, है ना। तो टोटल कितने अट्ठारह क्वेश्चन प्रश्न होंगे, जिसमें एक प्र-, पहले प्रश्न में अ ब स करके पंद्रह मार्क्स का होगा, उसके बाद दो से लेकर अट्ठारह तक आपके उत्तर लेखन पे आधारित होंगे, ठीक है। चलो अब अच्छे से समझ लेते हैं। यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, प्रश्नों की संख्या, शब्द कितने शब्दों में लिखना है और कुल अंक, ठीक है। तो एक मार्क्स के जो डायरेक्ट प्रश्न होंगे पंद्रह, तो कुल अंक कितने हो गए भाई पंद्रह। दो मार्क्स के पांच क्वेश्चन, शब्द तीस, तो अंक कितने हो गए दस। तीन मार्क के चार क्वेश्चन, अंक कितने, आ, शब्दों कितने शब्दों में लिखना है पचास शब्दों में, तो इसके अंक हो गए बारह। चार मार्क्स के चार क्वेश्चन, कितने शब्दों में लिखना है पचहत्तर शब्दों में, कितने अंक हो गए सोलह। पांच मार्क्स के दो क्वेश्चन, कितने शब्दों में लिखना है सौ शब्दों में, तो टोटल कितने हो गए भाई दस। छह मार्क्स के दो क्वेश्चन, कितने शब्दों में लिखना है डेढ़ सौ शब्दों में, टोटल कितने हो गए बारह। आप इनको टोटल करेंगे तो पता चलेगा पचहत्तर अंकों का आपका पूरा पेपर है, है ना। मतलब आप अगर तोड़ेंगे तो चार अंकों के चार प्रश्न, तीन अंकों के चार प्रश्न, ऐसा करते पहले पंद्रह मार्क्स, फिर दो मार्क्स, बारह, सोलह, जब ऐसे बढ़ते जाओगे पेपर के दिन, है ना, पहले प-, एक एक क्वेश्चन को एक एक मार्क्स वाले लगा दिए, फिर दो दो मार्क्स, लाइन से बढ़ते जाओगे तो पचहत्तर अंक अंत तक आते देखना, पेपर इंजुलेटर जो आपको चेक करने वाला होगा वो भी देखे अरे मैं तो पचहत्तर अंक नहीं डाला, काटने का मौका ही नहीं मिला, तो आपको कितने मिलेंगे फिर पचहत्तर में से पचहत्तर। चलो पचहत्तर नहीं मिले, कुछ गलती हो गई, सत्तर तो मिलेंगे ही ना, ठीक है। तैयारी पचहत्तर की, एक आध दो सिपाही तो क्या होते हैं विद्रोह सेना में बच ही जाते हैं, तो हम एक आध दो सिपाही छोड़ भी देंगे, सत्तर तो लेके आएंगे, ठीक है। तो ये पूरी तैयारी होगी। तो क्या होगा, हमारे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह करते हुए हम कितने अंकों पे आ जाएंगे? पचहत्तर। तो पचहत्तर सिपाहियों को हराना है, पचहत्तर अंक लेके आना है। राजा सेना भी होगी, राजा उस पूरी सेना में राजा भी होंगे, मंत्री भी होंगे और सिपाही भी होंगे, सभी को हराना है और पूरे मार्किंग वाइज चलना है ना। बार बार मैं मार्क्स को मेंशन इसलिए कर रही हूँ बच्चे क्योंकि मार्क्स के बेसिस पे ही आपको परसेंटेज होगा, परसेंटेज अच्छे आएंगे तो मेरिट लिस्ट में आओगे, समझ गए ना। तो हमें अच्छी तैयारी करनी है, ठीक है। तो ये मेरे पूरे आठ सिपाही मेरे साथ तैयार हैं, है ना। और आप हमारे राजा हो भाई, हम सिपाही हैं, हम तो बोलेंगे राजा जी चलो आपको ऐसा ऐसा करना है। राजा जी के ऊपर है भैया, राजा जी कैसे तैयारी करते हैं देख लो भाई। राजा राजा रानी जो भी हैं आप, राजा रानी को वार में जीतना है, लक्ष्मी रानी बननी है कि नहीं बता दो भाई, है ना। तो अब देख लो भाई आपको अपने युद्ध की तैयारी कैसी करनी है। मेरे सिपाही तो तैयार है, ये मेरे पूरे आठ सिपाही होंगे हम लोग जो आपके पूरे एग्जाम में साथ देंगे, ठीक है। तो ये हमारा अब, अब पूरा एग्जाम सीरीज चलेगा। हमारे अभीप्सा ऐप में आपको पूरे इसके वीडियोस भी मिल जाएंगे बच्चे, अगर आपको पूरे एग्जाम में अपने पूरे क्लासेस को अच्छे से पढ़ना है या अपने भाई बहनों को बताना है जो दूसरे क्लास में है कि उनको आप पूरे पूरे क्लासेस अच्छे से करानी है, तो हमारे अभीप्सा ऐप में पूरी क्लासेस है नौवीं से बारहवीं, जहां आपको पीडीएफ में आए माइंड मैप, वैकल्पिक प्रश्न और व्याख्यात्मक प्रश्न, व्यक्तिगत मार्गदर्शन, ये सब मिलेगा। अगर आपके भाई बहन है या आप अगले क्लास में हमसे जुड़ना चाहते हैं तो अभीप्सा ऐप डाउनलोड करके या हमारे वेबसाइट W W dot Abhipsa dot in में जाकर अधिक जानकारी ले सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर हमसे जुड़ सकते हैं हमारे इन नंबरों के द्वारा, ठीक है। तो बच्चों आपको अपने एग्जाम्स की Preparation बहुत अच्छी से करनी है और अपने पूरे पूरे हर एग्जाम्स हर पेपर के लिए बहुत अच्छे से रणनीति बनानी है ना। मेरे बाकी सिपाही भी आप इस, इस सब चीज़ों को बताते चलेंगे तो आपको पूरे अच्छे से एग्जाम्स की Preparation करते रहना है, ठीक है। तो मार्च मिशन की तैयारी शुरू है रे भैया, ठीक है। तब तक बच्चों बेस्ट ऑफ लक और अपने exam ki taiyari पे कस के लग जाओ, ओके।